नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों IPL 2022 में RCB टीम ने अपने ग्यारहवें मैच में चेन्नई को हरा दिया है, जिसके बाद RCB की टीम ने दो और अहम अंक हासिल कर लिया है। RCB को फिलहाल जो है तीन और मुकाबले खेलने हैं। तीन में से यदि तीनों मैचेस जीतते हैं तो प्लेऑफ के लिए कंफर्म क्वालिफाई कर जाएंगे। वहीं दो मुकाबले ही जीत पाते हैं तो टीम के कुल जो है सोलह अंक हो जाएंगे। सोलह अंकों के साथ भी टीमें क्वालिफाई करते हैं, लेकिन फिर जो है नेट रन रेट के आधार पर ही RCB टीम क्वालिफाई कर पाएगी। उन्हें रन रेट जो है बेहतर करना पड़ेगा, तभी RCB की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी। अब भाइयों, अगले मैच से पहले RCB टीम से जुड़ी बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ रही है। खासकर प्लेऑफ में जाने से पहले जितने ही मैचेस होने वाले हैं, इससे पहले RCB टीम के लिए बड़ी खुशखबरी है। सारी जानकारी आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो भाइयों, अगर आप भी RCB के फ़ैन हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए। वहीं हमारे चैनल पर नए हो तो इसे याद से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि ऐसे ही daily updates आप तक हमेशा पहुंचती रहे। ओनली RCB के नाम से हमारा Telegram Channel भी है, अगर उसे ज्वाइन नहीं किए हो तो याद से ज्वाइन कर लो। वहाँ भी आपको RCB टीम से जुड़ी और cricket की हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगातार मिलती रहती है। तो भाइयों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाइए वहाँ पर उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। IPL 2022 में अगला मुकाबला RCB को खेलना है हैदराबाद के खिलाफ। यहाँ से RCB टीम को तीनों मैचेस में कम से कम दो जीत तो हर हाल में हासिल करने हैं। अगर तीनों मुकाबले जीतती है तो RCB टीम के लिए बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि फिर वो डायरेक्टली प्लेऑफ में जा सकते हैं। शायद से उन्हें नंबर तीन, चार या फिर दो की पोजीशन भी मिल सकती है। वहीं दोस्तों, प्लेऑफ के लिए बचे हुए तीन मैचेस से पहले RCB टीम के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि उनके दो मेन दिग्गज खिलाड़ी फॉर्म में वापसी कर चुके हैं, जो हैं फैफ डुप्लेसी और विराट कोहली। हम सभी को पता है कि इनका फॉर्म में रहना RCB टीम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले RCB के प्लेऑफ में जाने की उम्मीदों को झटका लग जाए, इनका फॉर्म में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और ये हुआ भी। चेन्नई के खिलाफ दोनों ही खिलाड़ियों ने दिखा दिया कि वो IPL 2022 के लिए बचे हुए मैचेस में RCB टीम के लिए अच्छा करेंगे और टीम को हर हाल में प्लेऑफ तक लेके जाएंगे। शायद से टीम चैंपियन भी बन सकती है। अगर प्लेऑफ की राह RCB टीम पार करती है, फाइनल तक पहुंचती है, तो फिर RCB इस बार चैंपियन बन सकती है। लेकिन पहली कोशिश यही होगी कि कैसे ना कैसे प्लेऑफ में पहुंचा जाए। अगर बाई चांस टॉप टू की पोजीशन मिलती है तो फिर RCB टीम डायरेक्टली फाइनल में जाएगी। वहीं तीसरे या चौथे पायदान पर रहती है तो RCB को वहां पर पहले तो एलिमिनेटर खेलना पड़ेगा, इसके बाद क्वालिफाइड टू जीतना पड़ेगा, जिसके बाद ही वो फाइनल तक पहुँच पाएंगे। तो कोशिश यही होगी कि टीम जो है पहले पोजीशन या फिर दूसरे पोजीशन पर पहुंचे, ताकि वो फाइनल में डायरेक्टली जा पाए। तो दोस्तों, विराट कोहली फॉर्म में आ चुके हैं, फैफ डुप्लेसी भी फॉर्म में वापसी के संकेत दिए हैं। दोनों ने ही चेन्नई के खिलाफ RCB टीम को ओपनिंग करते हुए अच्छी शुरुआत दिलाई थी। दोनों ने ही पहले विकेट के लिए वहां पर बासठ रनों की साझेदारी की थी।
जिससे टीम को एक अच्छी शुरुआत मिली और टीम जो है अच्छे टोटल तक पहुंच पाई। तो इनका ऐसे ही खेलना RCB टीम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आने वाले मैचेस में इनका ऐसा ही प्रदर्शन टीम के बहुत काम आने वाला है। इसलिए फैंस यही उम्मीद कर रहे हैं कि विराट कोहली और फैफ डुप्लेसी दोनों इसी फॉर्म को जारी रखें, हैदराबाद के खिलाफ भी वैसे ही बल्लेबाजी करें, टीम को मैच जितवाए। यही बड़ी खुशखबरी थी हमारी RCB टीम के लिए उनके प्लेयर विराट और फैफ को लेकर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।